तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करूंगा martial universe season 7 episode 6 के नॉवेल को। तो अगर आपने हमारे पिछले किसी भी एपिसोड को मिस कर दिया है या आपने खड़ा सीजन 6 ही मिस कर दिया है तो मैंने उसका अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है, तो एक बार वहां पर जाकर चेकआउट जरूर करें। तो चलिए बिना किसी देरी के आते हैं हमारी कहानी की मेन स्टोरी लाइन पर। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग वहीं से होती है जहां से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। जो लिंगडोंग था वह निर्वाणा गोल्डन रैंकिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए निर्वाणा गोल्डन रैंकिंग के अरीना में जो भी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होता है वो सारा कंप्लीट कर कर उस एरिया में बैठा हुआ था जहां पर सारे बंदे एकदम खड़े हुए थे। मतलब एक बहुत ही बड़ा अरीना था, बीच में फाइटिंग करने के लिए स्पेस था और साइड साइड बैठने के लिए स्पेस था। और लिंगडोंग साइड साइड वाले स्पेस में बैठा हुआ था, वो अपनी टीम के साथ ही था। और उस एरिना के टॉप पर सुपर सेट के सभी एल्डर्स बैठे हुए थे और यही सुपर सेट के एल्डर्स देखेंगे सभी कंटेस्टेंट को। उसके बाद वो लोग वहीं से अपने सेट के लिए डिसाइपल चूज करेंगे। ऐसा नहीं है कि जो भी बंदा इस निर्वाणा गोल्ड रैंक में पार्टिसिपेट नहीं करेगा उसे इस सुपर सेट के एल्डर्स अपना डिसाइपल नहीं बनाएंगे। उन लोग को भी डिसाइपल चुना जाएगा जो निर्वाणा गोल्ड रैंकिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाए हैं, बट इन लोगों को सेट का आउटर डिसाइपल बना दिया जाएगा। जो भी बंदा निर्वाणा गोल्ड रैंकिंग के सूट चुना जाएगा ना, उसे सेट का इनर डिसाइपल या डायरेक्ट डिसाइपल बना जाएगा, जो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं और सेक्ट उन पर काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज भी खर्च करता है। उसके बाद हमें सीन शिफ्ट किया जाता है जहां पर लिंगडोंग, प्रिंस मोलिंग, डूयुन, वेंगशा, लियोबाई, यानसेन, लिंगडोंग के ग्रुप में अब काफ़ी ज़्यादा मेंबर हो चुके थे, वो लोग बैठे हुए थे। और वहीं पर जो लिंगडोंग होता है ना, वो ऊपर एल्डर्स के ग्रुप को देखता है। वहाँ पर जो लियो बाई होता है वह लिंगडोंग को बताता है, लिंगडोंग वो देखो जो एल्डर्स के एकदम सामने बैठा हुआ, जो बीच में बंदा नहीं बैठा हुआ है, वो जो एल्डर है वो युआन गेट से है। और तुम भी जानते हो युआन गेट सुपर सेट का नंबर वन सुपर सेट है। युआन गेट सुपर सेट में नंबर वन पोजीशन रखता है और काफी ज्यादा पावरफुल भी है। अभी कुछ टाइम पहले तुम्हारा किंग टियान से जो थोड़ा सा लफड़ा वफड़ा नहीं हुआ था, ये जो किंग टियान है वह तुम डायरेक्ट मान सकते हो कि वह युआन गेट से ही है। और किंग टियान तुम भी जानते हो कि यहाँ पर पॉसिबिलिटी लगाई जा रही है कि वही बंदा इस पूरे निर्वाणा गोल्ड रैंकिंग में फर्स्ट पोजीशन लाएगा। जो किंग टियान का फैमिली बैकग्राउंड है और उसका जितने भी सेक्ट है ना, वो सारे युआन गेट से, मतलब सत्तर परसेंट उसके सेक्ट से भी ज़्यादा बंदे युआन गेट में है। युआन गेट में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल पावरफुल बंदे, यहाँ तक कि पैट्रियाज भी ना उनका, वो भी किंग टियान के सेक्ट से ही है। तो तुम ऐसा मान सकते हो कि जो किंग टियान है ना, वो भी युआन गेट में ही एडमिशन लेगा और उसका थोड़ा बैकग्राउंड वैकग्राउंड भी सही है। वहाँ पर लिंगडोंग मनी मन सोचता है मैं अब युआन गेट में एडमिशन नहीं ले सकता, मेरा पहले से ही किंग टियान से पंगा वंगा हो चुका है और मिस्टर डाओ की भी थोड़ी सी दुश्मनी दुश्मनी होती है। उसके बाद जो लिंगडोंग होता है वो दूसरे एल्डर की तरफ इशारा करता है। वहाँ पर जो लियो बाई होता है वह कहता है रुको भाई मैं बताता हूँ, वो जो एल्डर है ना वो थाउजेंड पपेट सेक्ट से है और ये लोग पपेट्स को रिफाइन करने और बनाने में काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट है। इनके सेक्ट में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग पपेट और इनकी कल्टीवेशन भी एकदम नॉर्मल वॉर्मल नहीं होती है। और तुम सबसे बढ़िया जानते हो क्या है, इन लोग के पास एक अमर पपेट है, यानी बहुत ही ज़्यादा गाइस वो पावरफुल पपेट है। उस पपेट का यूज़ इनके सेट के पैट्रियार्च ही करते हैं। तुम सीधे मान सकते हो जब इनको कोई बड़ी लड़ाई लड़नी होती है या इनके सेट पर कोई मुसीबत आती है तो उस टाइम सेट के पैट्रियास इस पपेट का यूज करती हैं। पपेट बहुत ही ज़्यादा डेंजर है। लिंगडोंग अमर पपेट का नाम सुनकर ही बहुत ही ज़्यादा दिलचस्पी उसमें लेने लगता है। उसके बाद वहाँ पर लियू बाई और भी सेट का इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन करवाता है। उसके बाद जो लिंगडोंग होता है वो एक एल्डर को देखता है जो वैसी एल्डर्स के ग्रुप में बैठा हुआ था। वहाँ पर लिंगडोंग उस बूढ़े को देखकर पहचान जाता है, अरे ये ये तो वही बंदा है जिससे मैं चार महान विरासत में मिला था, जिसने मिस्टर डाउ की आइडेंटिटी को देख लिया था। और गाइस आप लोग को याद होगा जब लिंगडोंग उससे निर्वाणा पिल्स में कल्टीवेशन नहीं कर रहा था और मिस्टर डाउ ने एंशिएंट एंशिएंट वर्ल्ड पिल का यूज करते हुए अपने भौतिक रूप को धारण कर लिया था, तो उसी टाइम वहाँ पर एक बूढ़ा दिखाई दिया था और उसने लिंगडोंग से कहा था कि थोड़ा सा सतर्क रहना, जो अपना दोस्त मिस्टर डाउ उससे कह दो कि ये सेलेस्टियल डेमन मार्टिन वाला शरीर कहीं बाहर और ना दिखाए, वरना बहुत ही ज़्यादा तुम्हारे लिए प्रॉब्लम आ सकती है। मेरा जो सेक्ट है उन, उनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट बाकी सेक्ट अगर मिस्टर डाउ के बारे में जान जाएंगे तो वो लोग मिस्टर डाउ पर अटैक करेंगे, साथ ही साथ तुम पर भी अटैक होगा, तो फालतू में तुम्हारा बहुत ही बड़ा लफड़ा वफड़ा हो जाएगा। गाइस आप लोग को याद आया वो बूढ़ा, वहाँ पर जो लिंगडोंग होता है वो लियो बाई से पूछता है उस एल्डर के बारे में क्या जानते हो। वहाँ पर जो लियो बाई होता है वह कहता है अरे वो वो जो एल्डर है ना वो डाउ सेक्ट से है, ये सेक्ट काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस है और ये भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। तुम मान सकते हो ना डाउ सेक्ट की पावर लमसम लमसम युआन गेट के समान ही है, लेकिन डाउ सेक्ट काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस है, इसके अंदर क्या चलता है कोई भी नहीं जानता। सौ साल पहले इनके सेट का एक कल्टीवेटर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो गया था, कुछ युआन गेट के एल्डर के साथ इसका लफड़ा वफड़ा हो गया था, तो उस डाउ सेट के कल्टीवेटर ने युआन गेट के सेक्ट में सीधा घुस गया और उसने तीन एल्डर्स को जान से मार डाला। तुम सोचो यार, मतलब पूरा युआन गेट के एकदम घुस कर उनके एल्डर्स को भी मार डाला और उस बंदे को मारने के लिए खुद युआन गेट के पैट्रियार्च और काफी ज्यादा पावरफुल कल्टीवेटर ने उस पर अटैक किया और फाइनली तब उस कल्टीवेटर को मारा गया। तुम इसी बात से डाउ सेट की पावर और उनकी प्रतिष्ठा का अंदाजा अंदाजा लगा सकते हो। वहां पर जो लिंगडोंग होता है वह उस बूढ़े कल्टीवेटर को देख रहा होता है। बूढ़े कल्टीवेटर की भी नजर लिंगडोंग पर पड़ती है और वह बूढ़ा कल्टीवेटर लिंगडोंग को देखकर मुस्कुरा देता है। वहां पर मिस्टर डाउ लिंगडोंग से बोलते हैं डाउ सेक्ट हमारे लिए काफी ज्यादा बढ़िया है, हमें डाउ सेक्ट को ही ज्वाइन करना चाहिए क्योंकि डाउ सेक्ट में मतलब तुम समझ सकते हो ना लिंगडोंग। वहां पर लिंगडोंग कहता है हाँ मिस्टर डाउ मैं आपकी बातों को समझ गया। गाइस यहाँ पर मिस्टर डाउ ने अपनी आइडेंटिटी और थोड़ा सा ये समझ गए किस लिए बोला, क्योंकि यहाँ पर लिंगडोंग के ग्रुप के मेंबर्स भी थे और लिंगडोंग के ग्रुप के मेंबर्स अभी मिस्टर डाउ की आइडेंटिटी के बारे में वो ये सब नहीं जानते थे।
वहाँ पर जो लियो बाई होता है, वह लिंगडोंग से बोलता है, अरे भाई तुम उस एल्डर के बारे में कैसे जानते हो? क्या तुम कभी उस एल्डर से मिले हो? वहाँ पर लिंगडोंग बोलता है हाँ मैं उस एल्डर से मिला हूँ। दरअसल मैं जब चार महान सेट की विरासत प्राप्त कर रहा था, तभी उस एल्डर से मेरी मुलाकात हुई थी। यह बात सुनकर वहाँ पर लियो बाई काफी ज्यादा शौक हो जाता है और कहता है, क्या तुम सच में डाउ सेट के एल्डर से मिले हो? तुम तो काफी ज्यादा भाग्यशाली हो। क्या तुम सोच रहे हो कि तुम डाउ सेट ज्वाइन करना चाहते हो? वहाँ पर लिंगडोंग बोलता हाँ भाई तुम जानते हो युआन गेट वाला थोड़ा सा ज्यादा प्रॉब्लम एकदम प्रकट उरकट कर रहा है। वहाँ पर जो लियो भाई होता है वह कहता है, भाई भाई तुम्हारे चांसेस तो हैं कि तुम डाउ सेट को ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन ये उनका बहुत ही ज़्यादा अजीब सा नियम होता है यार। मतलब तुम अगर युआन गेट को ज्वाइन वाइन करने जाओगे ना तो उनका रिक्वायरमेंट थोड़ा सा कम होता है, लेकिन ये डाउ सेक्ट वाले का रिक्वायरमेंट बहुत ही ज़्यादा होता है। अगर तुम सिंपल भाषा में समझो कि युआन गेट का जो एंट्रेंस होता है ना वो थोड़ा मतलब जल्दी वल्दी ले लेते हैं, लेकिन डाउ सेक्ट वाले काफ़ी ज़्यादा एलिगेशन ऐसा वैसा नियम वम लगाते हैं। वहाँ पर लिंगडोंग बोलता है, अरे भाई तुम चिंता उंता मत करो। उसके बाद जो लिंगडोंग होता है वह लियो बाई और अपने सभी ग्रुप के मेंबर के साथ ऐसे बातें वूतें करने लगता है। उसके बाद हमें सीन शिफ्ट किया जाता है और हमें कुछ टाइम बाद का सीन दिखाया जाता है जहां पर लिंगडोंग की ग्रुप की तरफ कुछ मेंबर्स पड़े होते हैं और इनमें से जो उनका ट्रू जीनियस होता है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होता है और ये जो सारे कल्टिवेटर्स होते हैं वो ग्रेट गान एम्पायर के कल्टिवेटर होते हैं। गाइस आप लोग को याद होगा ग्रेट गान एम्पायर, माउंटेन जनरल और ऐसे एक और जनरल था लिंगडोंग का थोड़ा सा सामना हुआ था जब उसने चार महान सेट की विरासत प्राप्त की थी, तो इन दोनों जनरल ने लिंगडोंग पर अटैक करके उसकी विरासत विरासत छीनने की कोशिश की थी, आपको याद है। और लिंगडोंग ने वहां पर उनकी माँ बहनें करके उन्हें खदेड़ उदेड़ दिया था। यही दोनों जनरल साथ ही साथ दो और जनरल और उनका जो ट्रू जीनियस होता है वो लोग आगे बढ़े होते हैं। गाइस यहाँ पर चार जनरल थे जो निर्वाणा के लेवल फोर के कल्टिवेटर थे और उनका जो ट्रू जीनियस था वो निर्वाणा के लेवल फाइव का कल्टिवेटर था। और गाइस ग्रेट गान एम्पायर के सारे कल्टिवेटर्स थे। वहाँ पर जो ग्रेट गान एम्पायर का ट्रू जीनियस होता है वो लिंगडोंग की तरफ आता है। लिंगडोंग भी माउंटेन जनरल की तरफ देखता है और तुरंत वो भौएं वोएं सिकोड़ लेता है, लिंगडोंग खड़ा हो जाता है। तभी वहां पर जो ग्रेट गान एम्पायर का ट्रू जीनियस होता है वह लिंगडोंग की तरफ आगे बढ़ता है, तुरंत लिंगडोंग के सामने जाकर खड़ा हो जाता है। और गाइस अगर आप Martial universe के जल्द से जल्द सारे एपिसोड देखना चाहते हैं तो आप हमारा लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन केवल फोर नाइन नाइन यानी पाँच सौ रुपये में आपको पूरा Martial universe का लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन मिलेगा। गाइस अभी Martial universe के लगभग पाँच छः सौ से सात सौ से एपिसोड ऐसे ही बनने बाकी हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको नीचे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उसमें जाइए और केवल लिखिए सब्सक्रिप्शन। उसके बाद मैं आपसे खुद कांटेक्ट कर लूँगा, आपको केवल पेमेंट करनी होगी। उसके बाद मैं आपको मेन Martial universe के टेलीग्राम चैनल में ऐड कर दूंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आते हैं हमारी कहानी की मेन स्टोरी लाइन पर।
जो ग्रेट गान एम्पायर का ट्रू जीनियस होता है वो सीधे लिंगडोंग के सामने जाता है, तुरंत है वह लिंगडोंग के सामने अपना हाथ जोड़कर लिंगडोंग को ग्रीट करता और कहता है, लिंगडोंग भाई मेरा नाम है गंजन और मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ कि जो मेरे माउंटेन जनरल है और एक और जनरल है जो आपके साथ बदतमीजी बदतमीजी की थी ना, उसके लिए मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। वहाँ पर लिंगडोंग भी जब ग्रेट गान एम्पायर के ट्रू जीनियस को देखता है तो वो भी बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाता है और ये तो और भी ज़्यादा शौक हो जाता है जब वो बंदा उससे माफ़ी मांगता है। और गाइस लिंगडोंग को यहाँ पर पता चला था कि जो ग्रेट गान एम्पायर है ना वो भी टॉप टेन सुपर एम्पायर में अपना स्थान रखता है, लेकिन ये जो ग्रेट गान एम्पायर है वो स्काई डेविल सेक्ट से ज़्यादा पावरफुल नहीं था। और जब इनको पता चला था कि लिंगडोंग ने स्काई डेविल सेक्ट के true genius Song Jin, Song Qiui और सॉन्ग बा को बहुत ही बुरी तरह से पीटा उठा, उनको जान से भी मारने वाला था। बट टियानी वन सेट के किंग टियान ने वहां पर मैटर में इंटरफेयर किया। लिंगडोंग ने बिना दंत हाड़े दहाड़े उसके ग्रुप ने किंग टियान वन से भी पंगा ले लिया। तो मतलब पूरा ग्रेट गान एम्पायर के लोग एकदम दहल वहल गए थे। वो जो माउंटेन जनरल, ये सारे जो जनरल थे ना, उनको जब पता चला था कि उन्होंने लिंगडोंग के साथ पहले से पंगा उंगा ले लिया तो उनका जो ट्रू जीनियस था वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हुआ था और उन दोनों जनरल्स को काफ़ी ज़्यादा फटकार उटकार लगाई थी। और उसके बाद जो इनका ट्रू जीनियस गंजन था वह लिंगडोंग से माफ़ी मांगने के लिए आया था। वहाँ पर लिंगडोंग भी गंजन से कहता अरे भाई इतनी ज़्यादा गलतियाँ वलतियाँ हो ही जाती हैं, चलो कोई ना। उसके बाद जो लिंगडोंग और ग्रेट गान एम्पायर का ट्रू जीनियस गंजन ऐसे कुछ बातें करते हैं। उसके बाद ग्रेट गान एम्पायर का वो ट्रू जीनियस गंजन वहां से चला जाता है। उसके बाद हमें कुछ टाइम बाद का सीन दिखाया जाता है जहां पर एक बंदा एक अपने हाथ में स्क्रॉल लेता है और सीधे अरीना के टॉप में उड़ जाता है, अरीना के टॉप और सेंटर में। और वह बंदा का नाम होता है लियू टैंग, जो युआन गेट का एक कल्टीवेटर होता है। वह बंदा तुरंत स्क्रॉल को खोलता है और कहता है आज मैं यहाँ पर निर्वाणा गोल्ड रैंकिंग के में जितने भी बंदों ने पार्टिसिपेट किया और जिनका भी निर्वाणा टोकन ब्लू कलर का हो चुका है उनका मैं नाम लेने वाला हूँ। यही बंदे अरीना में एंटर करें, उसके बाद वो लोग अपना फाइट स्टार्ट कर सकते हैं और यहाँ पर officially Nirvana gold ranking start कर दी जाएगी। जो भी इस निर्वाणा गोल्ड रैंकिंग में अच्छा प्रदर्शन करेगा उसे सुपर सेक्ट अपना डायरेक्ट डिसाइपल बना लेंगे। तो चलिए मैं नाम को पढ़ना स्टार्ट करता हूँ। वहाँ पर जो लियो टांग होता है, जो उसने अपने हाथ में स्क्रॉल नहीं लिया हुआ था, उसके खोलता और कहता है जो पहला बंदा है उसका नाम है टियान युआन सेट का किंग टियान। वहाँ पर जो किंग टियान होता है वो स्टाइल स्टाइल मारते हुए खड़ा होता है। सारी जो ऑडियंस थी वो किंग टियान को देखती है। किंग टियान अरीना में एंटर करता है। उसके बाद वहाँ पर जो लियो टंग एल्डर होता है वो और भी नामों को लेना स्टार्ट करता है। वह कहता है महान उजाड़ सेट का जी चान, होली सेट का मोन टिंग। गाइस होली सेट का मो लिंग है।
हेवनली सुपर एम्पायर से लैनियन। और गाइस आप लोग को पता ही लैनियन कौन है, लिंगडोंग की मुलाकात पिछले एपिसोड में हुई थी, वही लड़की जो लड़के की तरह दिखती है बट उसके गुब्बारे बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े और काफ़ी ज़्यादा वो पावरफुल भी है और सुंदर भी है। ऐसा नहीं ऐसा नहीं है कि वो सुंदर नहीं है। उसके बाद वहाँ पर जो वो लियो टोंग रेफरी होता है वह नेक्स्ट नाम को बुलाता है ग्रेट यान डायनेस्टी से लिंगडोंग। आसपास के सारे कल्टीवेटर्स खड़े होते हैं और देखते हैं लिंगडोंग को। गाइस जो रेफरी लियो टोंग था, जो युआन गेट से नहीं था, जिसने नाम ले रहा था, वो जब किसी कल्टीवेटर का नाम बोल रहा था तो उस सेट का रैंक भी बता रहा था। जैसे उसने किंग टियान का नाम लिया था तो उसने टियान यून सेक्ट भी बोला था और यह एक सुपर एम्पायर है। अभी तक उसने जितने भी एम्पायर्स का नाम बोला है ना, वो सारे ही सुपर एम्पायर थे। बट यहाँ पर पहली बार लियो टोंग ने भी लिंगडोंग का नाम लिया है और वो बोलता है great Yan dynasty low level का सेक्ट है। आसपास के सारे कल्टिवेटर्स लिंगडोंग का नाम जानते हैं, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड में लिंगडोंग को देखते हैं। तभी वहाँ पर लियो टोंग की भोयों सिकड़ जाते हैं और सेकंड नाम लेता है ग्रेट यान डायनेस्टी प्रिंस मोलिंग। तभी वहाँ पर जो रेफरी होता है ना, उसकी थोड़ी सी भोएं और सिकुड़ जाती हैं और वह बहुत ही ज़्यादा अजीब नज़रों से थर्ड नाम लेता और कहता है थर्ड नाम डूयून। गाइस डूयून नाम है कि ऐसे कुछ है, मतलब मैं इसके नाम में थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ गाइस। ये भी ग्रेट यान डायनेस्टी से ही है क्योंकि यहाँ नॉवल में ना डूयून का नाम थोड़ा सा चेंज कर दिया गया था, तो मैं ये कंफर्म नहीं ये बंदा डूयून है या मैंगसा है। आप लोग को याद होगा कि चार बंदे आए थे, तो डूयून और मैंगसा में से एक ही बंदा सेलेक्ट हुआ जो निर्वाणा गोल्डन रैंकिंग में गया है। तो मैं इतना ज़्यादा कंफर्म नहीं हूँ, जैसे मुझे पता चलेगा ना मैं आगे के एपिसोड में आपको बता दूंगा। वहाँ पर जो लियो टोंग रेफरी होता है वो भी ग्रेट यान डायनेस्टी के सभी तीन कल्टीवेटर को देखता है। आसपास के सारे बंदे भी लिंगडोंग, प्रिंस मोलिंग और डूयून को देखते हैं और कहते हैं मानना पड़ेगा यहाँ पर सुपर एम्पायर जो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है और उनके पास रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं होती है। केवल उनके एक से दो ही मेंबर्स इस निर्वाणा गोल्डन रैंकिंग में सेलेक्ट होते हैं, बट ग्रेट यान डायनेस्टी से तीन मेंबर्स सेलेक्ट हो गए यार। और ये तो एक लो लेवल का सेक्ट है यार, किस तरह का ग्रेट यान डायनेस्टी है। मेरे को सच में नहीं लगता कि एक लो लेवल का सेक्ट इतना ज़्यादा हाई लेवल का भी अचीव कर सकता है। आसपास के सारे कल्टीवेटर ग्रेट यान डायनेस्टी के तीनों कल्टीवेटर की तरफ देख रहे होते हैं, लेकिन वो लोग लिंगडोंग की पावर को जानते थे। लिंगडोंग ने यहीं पर मतलब उस स्काई डाइवर सेट के ट्रू जीनियस की माँ बहने को एक कर दी थी। उसके बाद वहाँ पर जो रेफरी लुवो टोंग होता है वह कुछ नाम को और लेता है और फिर वह लास्ट में एक नाम लेता है और कहता है ग्रेट यान डायनेस्टी लिंग लैटियन। और जैसे ही लिंग लैटियन का नाम पुकारा जाता है आसपास के सारे कल्टीवेटर उस कल्टीवेटर को देखते हैं, यानी लिंग लैटियन को देखते हैं। और गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं। और गाइस अगर आप martial universe के जल्द से जल्द सारे एपिसोड देखना चाहते हैं तो आप हमारे पेड टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। पेड टेलीग्राम चैनल का प्राइस केवल फोर नाइन नाइन है, जिसमें आपको पूरा martial universe का नॉवेल ही मिलेगा।